Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं भारती। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं रिव्यू wow skin science के vitamin C face wash का रिव्यू, जो आता है सिलिकॉन ब्रश के साथ। एंड ये जो फेस वॉश है ना, मैंने इस फेस वॉश को दो महीने यूज़ किया है एंड दो महीने यूज़ करने के बाद मैं इस फेस वॉश का रिव्यू आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मतलब मान लीजिए एकदम ट्रू रिव्यू मैं इसका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि इसको दो महीने यूज़ करने का एक्सपीरियंस है मेरे पास। एंड लिटरली मतलब मैंने इस फेस वॉश को पूरा ही यूज़ कर लिया है। इसके अंदर सिर्फ अभी इतना ही फेस वॉश है जितना मुझे अभी चाहिए, क्योंकि मुझे इसका रिव्यू शेयर करना था आपके साथ, जिससे आपको पता रहे कि wow skin science का ये वाला फेस वॉश किस टाइप से है और आपको इसको किस टाइप के स्किन पे यूज़ करना चाहिए या फिर ये फेस वॉश किस टाइप की स्किन पर वर्क करता है। तो आज के इस video में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि ये फेस वॉश कैसे यूज़ करना है और यूज़ करने से पहले क्या करना है, यूज़ करने के बाद क्या करना है, और इस फेस वॉश मतलब ये जो फेस वॉश क्लेम करता है ना, उस पर ये खरा उतरता है या नहीं उतरता है, और किस टाइप के स्किन को ये सूट करता है और किस टाइप के स्किन के लोगों को ये फेस वॉश यूज़ नहीं करना चाहिए। So let's start. सो ये है मेरे पास wow skin science का vitamin C face wash, जो स्किन ब्राइटनिंग वाला फेस वॉश है। एंड ये फेस वॉश आपके स्किन को डीप क्लींस करता है, क्योंकि इसके साथ आता है एक सिलिकॉन ब्रश। एंड ये जो फेस वॉश है ये आपके स्किन के कलर कॉम्प्लेक्शन को लाइट करता है। ये आपके जो एज स्पॉट होते हैं ना, लाइक पिंपल्स के जो मार्क होते हैं, उनको ये कम करता है, रेड फाइन लाइंस को रेड्यूस करता है और ये आपके स्किन के कलर कॉम्प्लेक्शन को स्मूथ करता है। इस फेस वॉश के अंदर किसी भी टाइप का पैराबेन, सल्फेट, सिलिकॉन और कलर ऐड नहीं है। ये एक डर्मेटोलॉजी टेस्टेड फेस वॉश है एंड इस फेस वॉश की नेट क्वांटिटी आती है हंड्रेड एम एल की। I guess इस फेस वॉश की प्राइस है two hundred to two fifty something, इसकी कुछ प्राइस है, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, बट हाँ समथिंग इतनी ही कुछ प्राइस है इस फेस वॉश के। एंड ये जो फेस वॉश है ना, ये इस टाइप से कुछ सिलिकॉन ब्रश के साथ आता है यूज़ करने के लिए। एंड इस फेस वॉश को कैसे यूज़ करते हैं, अब आप ऐसे सोच रहे होंगे कि मतलब फेस वॉश को कैसे यूज़ करते हैं, नॉर्मली जैसे फेस वॉश को यूज़ करते हैं वैसे इसको ही करते होंगे, बट ये कुछ अलग और डिफरेंट है यूज़ करने के लिए। जब फर्स्ट टाइम मैंने इस फेस वॉश को बाय किया था तब मुझे खुद समझ नहीं आ रहा था इसको यूज़ कैसे करूँ। तो इसको यूज़ करने के लिए पहले तो आपको इसको अलग करना होगा, then ये करने के बाद आप ये इसकी नेक देख रहे हो ना, अभी ये पूरी लॉक है, तो इसको ऐसे ट्विस्ट एंड टर्न करने पे ये इसकी लॉक ओपन हो जाती है, गैप हो जाता है ना इसके बीच में, तो ये इसकी नेक ओपन होने की वजह से इसके अंदर जो प्रोडक्ट है आपको जितना चाहिए उतना आप ऐसे प्रेस करके ले सकते हो। एंड जब प्रोडक्ट यहाँ पर ये जो राउंड सर्कल दिख रहा है ना, यहाँ पर आने के बाद वापस इसकी नेक को ऐसे ट्विस्ट एंड टर्न करके लॉक करना है, जिससे वो प्रोडक्ट बाहर मतलब बाहर ही रहे, अंदर नहीं जाए। एंड यूज़ करते टाइम भी इसकी नेक एकदम टाइट होनी चाहिए, जिससे वो प्रोडक्ट अंदर नहीं जाए, क्योंकि हम लोग जब फेस वॉश यूज़ करते हैं तो क्यों यूज़ करते हैं, स्किन को क्लियर करने के लिए, तो वो जो कोई बैक्टीरिया वगैरह हो तो वो इसके अंदर नहीं चले जाए, इस वजह से। सो इसको ऐसे लॉक करके ही यूज़ करना है। फेस वॉश को यूज़ करने से पहले आपको दो मिनट तक पानी के अंदर सोक करके रखना है, जिससे ये जो सिलिकॉन ब्रश है ना ये और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए और ये आपके स्किन पर एकदम जेंटल रहे। Then सोक करने के बाद जितना आपको प्रोडक्ट चाहिए उतना इस पर लिया, then gently massage करना है अपने फेस पर। Then face पर जेंटली मसाज करने के बाद आप नॉर्मल वाटर से भी अपने फेस को वॉश कर सकते हैं या फिर लुकवार्म वाटर से भी अपने फेस को वॉश कर सकते हैं। बट इसको यूज़ करते टाइम एक बात का और ध्यान रखना है, अगर आपके स्किन पर कहीं पर भी पिंपल है, लाइक मान लो मुझे यहाँ पर पिंपल है, तो मैं इस अपने पिंपल वाले एरिया को ऐसे कवर करूँगी एक फिंगर से, then उसके अराउंड इस फेस वॉश को यूज़ करूँगी। अगर बाई चांस गलती से भी ये फेस वॉश का जो ये ब्रश है ना सिलिकॉन वाला, अगर ये आपके पिंपल्स वाले एरिया पर लग गया ना तो आपको बहुत ज़्यादा दर्द होगा और अगर आपको और पिंपल की प्रॉब्लम होगी। क्योंकि मैं जब इस फेस वॉश को यूज़ करती थी तब मुझे फेस पर पिंपल्स थे, मैं आपको नहीं बता सकती हूँ, मतलब मुझे इतना दर्द हुआ था ना उस टाइम, यहाँ पर मुझे पिंपल था और मैंने इस फेस वॉश को लेते ही सडनली मतलब यहीं रब किया तो मुझे इतना दर्द हुआ ना, I can't tell you, मतलब बता नहीं सकती। क्योंकि शुरू के जो दिन होते हैं लाइक एक से दो दिन में पिंपल्स जो होता है बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, क्योंकि वो ग्रोथ कर रहा होता है। तब मैंने इस फेस वॉश को यूज़ किया था और वो बहुत ज़्यादा हर्ट हुआ था और उसके बाद लिटरली मुझे दो पिंपल्स और हुए थे उसके अराउंड। That's why अगर आपके फेस पर कहीं पर भी पिंपल है तो इस फेस वॉश को यूज़ करते टाइम आपको ऐसे ही फिंगर से कवर करके इस फेस वॉश को यूज़ करना है। विदाउट पिंपल कवर किए हुए आप प्लीज़ इस फेस वॉश को यूज़ मत करना, नहीं तो आपको और पिंपल की प्रॉब्लम ज़्यादा होगी। और ये फेस वॉश क्लेम करता है ना कि ये आपके फेस से जो एक्ने के स्पॉट्स वगैरह है उनको कम करता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने इसको दो महीने यूज़ किया है बट मेरे फेस से एक्ने के स्पॉट कम नहीं हुए। प्लस एक बात और है इस फेस वॉश को यूज़ करने के, इस फेस वॉश को यूज़ करने के बाद आपके स्किन का कलर कॉम्प्लेक्शन थोड़ा लाइट लगता है। मतलब ये जो सिलिकॉन वाला ब्रश है ना, इसको यूज़ करने से जो आपके स्किन का ब्लड सर्कुलेशन होता है ना वो और ज़्यादा इम्प्रूव होता है और इससे आपकी स्किन आपको फेयर दिखती है। और इस फेस वॉश को यूज़ करने के बाद आपको आपकी स्किन सॉफ्ट भी लगती है। और अगर आप ये वाला जो फेस वॉश है ना अपने एक्ने प्रोन स्किन के ऊपर इसको यूज़ करना चाहते हैं तो ये जो इसका लूप है ना, इसको लूज़ करने के बाद आपको प्रोडक्ट नॉर्मली ऐसे लेना है अपने हाथ पे। Then हाथ पे लेने के बाद आपको नॉर्मली मसाज करना है अपने फेस पर। एंड ये face wash all skin type के लोगों के लिए सूटेबल है, ऑल स्किन टाइप के लोग इस फेस वॉश को यूज़ कर सकते हैं। बट ये फेस वॉश ऐसा कुछ नहीं है कि लाइक अजूबा टाइप सा है ये कि हाँ फेस पर पिंपल इसको यूज़ कर लिया तो पिंपल्स ख़त्म हो जाएंगे, या फिर डार्क स्पॉट है तो इसको यूज़ कर लिया तो डार्क स्पॉट ख़त्म हो जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है।
ये नॉर्मल जो फेस वॉश होता है ना, उसी फेस वॉश टाइप से वर्क करता है। सिर्फ इस फेस वॉश में अलग बात ये है कि इसके साथ सिलिकॉन ब्रश ऐड है, बस इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। मैंने इस फेस वॉश के अलावा wow skin science का जो एप्पल साइडर विनेगर वाला फेस वॉश है ना, सिलिकॉन ब्रश वाला, वो भी मैंने यूज़ किया है। वो भी सेम टाइप से वर्क करता है और ये भी सेम टाइप से वर्क करता है। सो, आपको ज़्यादा एक्सपेंसिव ख़रीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप इसके जो नॉर्मल फेस वॉश आता है ना, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, वो भी सेम वर्क करते हैं और ये भी सेम वर्क करते हैं। एंड अगर आपको ये वाला फेस वॉश बाय करना है तो मैं इसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाकर चेकआउट कर लेना। और ये video आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इस video को लाइक करना, चैनल को share and subscribe ज़रूर करना। Bye bye and take care, मिलते हैं नेक्स्ट video में।